बारहवीं के प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल इंडियस ओ एफ टी में। यहाँ पर आज हम पढ़ेंगे आपके कक्षा बारहवीं लेखा शास्त्र का चैप्टर सिक्स, जो कि साझेदारी फर्म के अंतिम चैप्टर है। यहाँ पर firm ka samapan हो जाता है और आपको vashuli khata बनाना पड़ता है। अब ये चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आपको ये पता होना चाहिए, एक से लेकर के छः तक के जो साझेदार के पूरे चैप्टर थे उनमें से कितने नंबर के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। तो आपके बोर्ड एग्जाम में टोटल इस चैप्टर से अट्ठाईस नंबर के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आठ नंबर के प्रश्न आएंगे, छः नंबर के प्रश्न आएंगे, चार नंबर के प्रश्न आएंगे, वस्तुनिष्ठ आएगा, ठीक है। तो ये सारे नंबर के प्रश्न आपको मिलेंगे। कहाँ से कितने नंबर का आएगा वो भी मैं डिटेल से बताऊंगा, परंतु ये मैं तब बताऊंगा जब मैंने साझेदारी के पूरे टॉपिक को ख़त्म कर लिया तब। अभी मैंने चैप्टर वन के कुछ वीडियो बनाए थे, चैप्टर फाइव के कुछ बनाए थे, अब हम चैप्टर सिक्स के बना रहे हैं, ठीक है। अभी भी कुछ कुछ चैप्टर बचे हुए हैं, उनको भी डिटेल, डिटेल से पढ़ा लूँगा, ख़त्म कर लूँगा। उसके बाद फिर मैं आपको एम पी बताऊँगा और आपके बोर्ड एग्ज़ाम की पूरी तैयारी मैं करवाऊँगा। तो अगर आप भी चाहते हैं बोर्ड एग्ज़ाम के लिए सीरियस है, तैयारी करने का पैटर्न जानना चाहते हैं, तो मेरे वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आपको नए नए अपडेट देता रहता हूँ, बताते रहता हूँ कि आपका टाइम टेबल कैसा होना चाहिए, कैसा आपको तैयारी करना है, किन सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है। तो एज it is exact तरीके से अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, मेरिट लिस्ट में आना चाहते हैं, तो फिर आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना पड़ेगा और आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप अगर पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का हमारा टॉपिक है sajhedari farmo ka samapan, जहां पर हम vashuli khata तैयार करते हैं। ये सबसे पहला पहचान है जहां पर vashuli khata है वो साझेदारी का चैप्टर सिक्स है। अब कॉमन बाकी चैप्टर की तरह यहाँ भी sajhedaro ka punji khata तैयार किया जाता है, चिट्ठा तैयार किया जाता है। चिट्ठा नया और पुराना दोनों हो सकते हैं, ठीक है। तो जानेंगे डिटेल से सभी को। सबसे पहले देखते हैं हमारा सबसे लास्ट वाला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, जहाँ पर लिखा है कल्लू और पप्पू साझेदारी में तीन अनुपात एक अनुपात में लाभ हानि को बांटते थे। वे फर्म के समापन हेतु सहमत हो गए। संपत्तियों से पचहत्तर हजार रुपये वसूल हुए। फर्म के दायित्व इस प्रकार हैं: लेनदार पैंतालीस हजार, कल्लू से ऋण बीस हजार रुपये और कल्लू की पूंजी दस हजार रुपये, पप्पू की पूंजी पंद्रह हजार रुपये। और vashuli khata और sajhedaro ka punji khata बनाइए। ये जो है वो फर्म का पुराना चिट्ठा है, ठीक है, old balance sheet of firm, जहाँ पर संपत्ति, विविध संपत्ति नब्बे हजार रुपये, लेनदार, कल्लू का ऋण, पूंजी वगैरह सब दिया हुआ है, ठीक है। स्पष्ट रूप से आपको पता है, जो यही है वही आपको दिया हुआ है। अब प्रश्न में vashuli khata और पूंजी खाता बोला है, देखिए बनाते हैं, बहुत ही सिंपल है।
सबसे पहले पुरानी जो चिट्ठी दी जाती है, यहाँ पर जो संपत्ति आपको चिट्ठे में दिख रहा है उसको उठा करके आप vashuli khata के विकलन पक्ष में लिखेंगे, ठीक है, याद रहेगा। उसके बाद जिन दायित्वों का आपने भुगतान कर दिया नगद रूप से उनको आप लिखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले पुराना संपत्ति के रूप में है विविध संपत्ति नब्बे हज़ार का, उसको हमने लिख दिया विविध संपत्ति से इतना, है ना, डिफरेंस एडजस्ट करके आप यहाँ पर लिख देंगे। फिर आप लिखेंगे आपने भुगतान कितना किया, तो देखो लेनदार को, है ना, संयोजन में पता चलता है क्या क्या हुआ, तो लेनदार को पैंतालीस हज़ार रुपये देना निश्चित हुआ। तो लेनदार को पैसा देंगे तो आप बोलेंगे रोकड़ खाता से लेनदार को, तो रोकड़ खाता से ब्रैकेट में बता देना लेनदार को दिया है पैंतालीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो विकलन में क्या क्या आएगा, संपत्ति आएगा जो पुराने चिट्ठे में है, दूसरा जिस दायित्व का नकद भुगतान हो गया, नहीं हुआ है तो यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। अब समझते हैं समाकलन पक्ष में क्या क्या आता है। तो समाकलन पक्ष में सबसे पहले तो आपका दायित्व आता है। दायित्व कितने का था, लेनदार पैंतालीस हज़ार का, उसी लेनदार को आपको यहाँ लिख देना है, ठीक है। इसके बाद वसूली खाते में जितनी भी संपत्ति पैसा हुआ वसूल हुआ उसको आप लिखेंगे रोकड़ खाता को बोल करके, ठीक है। तो रोकड़ खाता को करके आपको बताना है कि विविध संपत्ति से पचहत्तर हज़ार रुपये वसूल हुए, तो विविध संपत्ति से पचहत्तर हज़ार रुपये वसूल हुए। इसके अलावा और कुछ है क्या संपत्ति के रूप में? नहीं है, तो बस कुछ नहीं लिखेंगे। जोड़ेंगे तो पैंतालीस और पचहत्तर कितना होगा, पचहत्तर में पाँच देंगे अस्सी, अस्सी और चालीस आपका एक लाख बीस हज़ार होगा। अब यहाँ पर ये कितना हो रहा है, तो नब्बे और ये पैंतालीस एक लाख पैंतीस हज़ार हो रहे हैं, तो पंद्रह हज़ार की कमी है समाकलन पक्ष में। इसको बोलेंगे पूंजी खाता से हानि। किनको हुआ, कल्लू और पूंजी को, पप्पू को, तो उनको उनके पूंजी के अनुपात में बांट देंगे। तो पंद्रह हज़ार को आप तीन बट्टे चार में बांटेंगे, तो चार एकम चार, चार तिया बारह, तीन बचा चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचा चार पंचे बीस, ये तीन शून्य शून्य, तीन पंचे पंद्रह के पाँच, हासिल है एक, तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस, तीन तीन तिया नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये आया। ये अमाउंट आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से आप दूसरा निकाल सकते हैं, पंद्रह हज़ार में इसको घटा करके, तो आपको दूसरे का मिल जाएगा तेरह हज़ार सात सौ पचास, सॉरी तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये। तो vashuli khata आपको समझ में आया कैसे बनता है? सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जो दायित्व आपको भुगतान करना है संयोजन में पता चला उसको आप विकलन में लिखो, और जो पुराने चिट्ठी की संपत्ति है चाहे जो भी संपत्ति हो सबको आप इधर लिख दो, ठीक है, क्लियर है, ओके। उसके बाद वसूली संयोजन में जितनी भी संपत्ति से जितना पैसा प्राप्त हुआ रोकड़ खाता को बोल उसको समाकलन में लिखो, और जो दायित्व था उसको लिख दो, बस दोनों को घटा दो, जो भी बैलेंस आता है वो आपका लाभ हानि के रूप में आंसर होता है, और vashuli khata ऐसे बनते हैं। क्लियर है। अब पूंजी खाता बता देता हूँ।
पूंजी खाता में सबसे पहले इनकी पूंजी को लिखते हैं, शेष लाया गया बोल के, जो कि दस और पंद्रह हज़ार थे, यहाँ पर पुराने चिट्ठे में दिया जाता है। तो बनाने का कॉलम ये होता है, पूंजी खाता जब बनाते हैं तो विवरण दो व्यक्ति हैं तो दो व्यक्ति के नाम से राशि, तीन चार व्यक्ति होंगे तो फिर ट्रिपल राशि आएगा, ठीक है। वैसे दो ही लोग हैं तो विवरण के बाद सीधा उनका नाम से राशि बना देना है विकलन और समाकलन पक्ष का। तो समाकलन में बोलेंगे शेष लाया गया बाय बैलेंस सी डी बोल करके दस और पंद्रह हज़ार दोनों के में, एक के में दस, एक के में पंद्रह, ठीक है। उसके बाद इस तरफ वो दिखाना है जो इनको लॉसेस हुआ है, हानि हुई है, जो आहरण किए इन्होंने। तो इन्होंने लॉस पाया है ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, तीन हज़ार सात सौ पचास का, उन दोनों को आप लिखेंगे vasuli khata से हानि विकलन पक्ष में ग्यारह हज़ार दो सौ पचास पहले के में, तीन सौ, तीन हज़ार सात सौ पचास दूसरे के में, ठीक है। उसके बाद और भी प्रॉफिट की कोई भी चीज़ नहीं है जो इनको बांटा जाए, इसलिए बस इतना ही लिखेंगे। अब विकलन साइड से इसका समाकलन पक्ष घटाएंगे तो दस हज़ार में, सॉरी ग्यारह हज़ार दो सौ पचास में दस हज़ार घटाएंगे तो एक हज़ार दो सौ पचास इसका डिफरेंस आएगा। और पंद्रह हज़ार में जब इसको घटाएंगे तो अब इस तरफ कमी है तो पंद्रह में तीन हज़ार सात सौ पचास घटेगा तो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास आएगा। तो अब देखिए बैलेंस कैसे करना है, ज़्यादा की राशि कल्लू के विकलन पक्ष में है तो इतने ही से दोनों तरफ में बैलेंस करूँगा, लेकिन जो एक हज़ार दो सौ की पचास की कमी थी वो इस तरफ है तो उसको rokad khata को बोल के यहाँ लिखूँगा। अब दूसरी कमी पप्पू के में विकलन तरफ में है तो उसको भी rokad khata से बोल करके यहाँ लिखूँगा। अब दोनों को जोड़ूंगा तो ये भी पंद्रह हज़ार होगा और ये भी पंद्रह हज़ार होगा। तो ऐसे आपको बैलेंस करना है। तो इस तरह से आपको बनाना है vasuli khata और punji khata। अभी आपने एक देखा, थोड़ा डाउट हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, अभी मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। अब आप क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को ध्यान से देखिए और समझिए। हर प्रश्न थोड़े अलग होंगे पर बनना वैसी है, तो दो प्रश्न देख करके आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा। फिर आगे के क्वेश्चन को आप और देखते जाइएगा डे बाय डे, तो आपको पूरा समझ में आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, अशोक और किशोर तीन अनुपात एक अनुपात में लाभानी को बांटते हैं। बिल्कुल सेम प्रश्न है, अनुपात यहाँ भी वही था, यहाँ भी वही है। आ, वे फर्म के विघटन के लिए सहमत हो गए। संपत्तियाँ रोकड़ शेष दो हज़ार रुपये है, है ना, मतलब पहले का रोकड़ कितना है दो हज़ार रुपये, और वसूली से एक लाख दस हज़ार रुपये प्राप्त हुए हैं। और दायित्व तथा अन्य विवरण इस प्रकार हैं। लेनदार चालीस हज़ार के, अशोक की पूंजी एक लाख रुपए की और किशोर की पूंजी विकलन शेष दस हज़ार रुपये, और लाभ हानि खाते का विकलन शेष आठ हज़ार रुपये है। विकलन मतलब लॉस होता है, आपको पता होना चाहिए। और क्या बोलते हैं इसको हम, vasuli khata व्यय, वसूली पर व्यय है ना, वसूलने पर कुछ भी व्यय होते हैं वो वसूली व्यय कहलाता है। एक हज़ार रुपये का है। लेनदारों को पूर्ण भुगतान में अड़तीस हज़ार रुपये दिए, ठीक है, पता चल गया। अब यही पुराना चिट्ठा है, समझ लो, दिया नहीं है। vasuli khata punji khata तैयार करना है, ठीक है, करते हैं। मैंने बोला विविध संपत्ति, आप मतलब जो भी संपत्ति है उसको आपको लिखना है इस तरफ, ठीक है। तो वसूल हुआ था एक लाख दस हज़ार रुपये, कितना हुआ था एक लाख दस हज़ार रुपये, ठीक। और हम्म, और क्या है भाई, हम्म, संपत्ति ग्रुप में और कोई भी चीज़ नहीं दिया हुआ है। तो यहाँ पर एक लाख बीस क्यों आया, सवाल ये उठता है, है ना, एक लाख बीस क्यों आया। तो यहाँ पर जो एक लाख बीस आया है वो यहाँ पर नहीं दिया गया है, मतलब यहाँ से प्रिंट मिस्टेक है, तो इसको आपको सुधारना पड़ेगा, ठीक है। बुक में कई चीज़ें गलत मिल जाती हैं तो उसको आपको सुधारना पड़ता है। तो यहाँ पर वो एक, एक लाख बीस हज़ार रुपये ही होगा, उस इसीलिए यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार रुपये लिखा गया है, ठीक। Sorry sorry sorry, my mistake my mistake. जो वसूल हुई है उस संपत्ति को नहीं लिखेंगे, वो तो आपको समाकलन साइड में लिखना है। यहाँ पर हम एक्चुअल की संपत्ति देखते हैं, यहाँ पर कितना है इनका, तो विविध संपत्ति शायद देने से इसमें छूट गया है। हम्म, विविध संपत्ति देने से छूट गया है। चलिए आप इस तरफ से निकालते हैं। यहाँ पर समाकलन पक्ष में लिखना है लेनदार को, जो कि आपके थे पुराने लेनदार, वो चालीस के थे, उसको आपने ऊपर में लिख दिया। फिर वसूली से जो जो प्राप्त हो उसको आप लिखते हैं, तो वसूली से एक लाख दस हज़ार रुपये प्राप्त हुआ तो rokad khata को एक लाख दस हज़ार रुपये हमने लिखा, ठीक है। यहाँ पर विविध संपत्ति के रूप में एक, एक लाख बीस हज़ार रुपये लिखा गया है, जो कि यहाँ छूट गया है, ठीक है, यहाँ पर छूट गया है, तो आप लिखेंगे एक लाख बीस हज़ार रुपये। दूसरा, लेनदारों को देना तय हुआ अड़तीस हज़ार रुपये आपने वो लिख दिया, rokad khata से लेनदार को जो दिया। इसके साथ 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 आपको ये लिखना पड़ता है जो वसूली व्यय किया जाता है, ठीक है, ये भी आपको लिखना पड़ता है। तो वसूली व्यय को हमने लिख दिया। इस तरह से हम इसको जोड़ेंगे तो ये हो रहा है लगभग एक लाख उनसठ हज़ार। एक लाख उनसठ हज़ार में एक लाख पचास हज़ार को घटाएंगे तो नौ हज़ार की कमी मिलेगी। इस नौ हज़ार की कमी को हम इनके लाभ हानि अनुपात में बांट देंगे, पूंजी के अनु लाभ हानि के अनुपात में जो दिया है, तो निकलेगा छः हज़ार सात सौ पचास, दूसरे का दो हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक। अब बनेगा इसका पूंजी खाता। तो जो यहाँ मिसिंग था उसको आप नोट कर लेंगे, क्योंकि बुक में ऐसे प्रिंट मिस्टेक मिलते हैं, याद रहेगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर इनकी पूंजी कितनी कितनी है, एक का एक लाख रुपए है और एक का दस हज़ार रुपये है, और एक का विकलन था और एक का नॉर्मल था, ठीक है। तो जिसका नॉर्मल है ऐसे रूप से जो विकलन समाकलन ना बताए उनको आपको समाकलन पक्ष में लिखना है। तो शेष लाया गया बोल करके आपको इसको अशोक के में यहाँ दिखाना है और किशोर के में विकलन साइड में दिखाना है इस तरफ, ठीक है। ये विकलन पक्ष है, समाकलन पक्ष है। उसके बाद इनको लाभ हानि हुआ था उसको हम बांट देंगे, ठीक है। तो लाभ हानि लॉसेस को आपको इस तरफ लिखना होता है, प्रॉफिट को इधर लिखते हैं। तो आठ हज़ार को बांटेंगे इनके अनुपात में, तो तीन बट्टी चार में बांटेंगे, चार दूनी आठ, दो तिया छः हज़ार रुपये। तो पहले का छः हज़ार निकलेगा, दूसरे का दो हज़ार निकलेगा, इसलिए एक के में छः के में दो हज़ार रुपये लिखा है। ठीक है, कोई दिक्कत। लॉस जो हुआ है उनको छः हज़ार सात सौ पचास रुपये का इसको इधर लिखेंगे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, vasuli khata से हानि बोल के लिखा गया है। ठीक है, ये आपको समझ में आया। ठीक, हाँ, इसके अलावा और क्या क्या है भाई, हम्म, इसके अलावा और कुछ खास नहीं है। बस अब आप बैलेंस करेंगे तो बैलेंस करेंगे तो आप देखेंगे विकलन पक्ष में अशोक के में एक छः हज़ार रुपये की एंट्री हुई है, दूसरा छः हज़ार सात सौ पचास रुपये का। तो ये जो फिर आया वो इनका डिफरेंस है। तो अशोक का विकलन पक्ष समाकलन पक्ष में एक लाख रुपए है, एक लाख में हम छः हज़ार और छः हज़ार को घटा देंगे, मतलब छः छः बारह हज़ार, बारह हज़ार सात सौ पचास रुपये। तो एक लाख में बारह हज़ार सात सौ पचास घटाएंगे तो सत्ताईस हज़ार दो सौ पचास रुपये बचेगा। ये उसका बैलेंस है जो rokad khata से लिखा गया है। अब किशोर की पूंजी देखते हैं तो किशोर का इधर है पूंजी और इधर है उसके लॉस और इधर ही है उसका vasuli khata से लॉस। जोड़ेंगे तो दस दो बारह तो चौदह हज़ार दो सौ पचास है। अब उसका इधर लिखने के लिए कुछ नहीं है, तो फिर इसी चीज़ को टोटल करके आप इधर लिख देंगे, ये जो लिखा गया है rokad khata से चौदह, rokad khata को चौदह हज़ार दो सौ पचास, इसलिए यहाँ पर कुछ नहीं है, खाली है। अब जितना इसका ये वाला पक्ष है उतने उसका इधर भी पक्ष होगा, तो दोनों के पक्ष को टोटल करेंगे तो ये एक लाख रुपए से टोटल होगा और ये चौदह हज़ार दो सौ पचास रुपये से टोटल होगा। ठीक है, तो इस तरह से हमने देख लिया क्वेश्चन नंबर सत्ताईस और अट्ठाईस। ठीक, ऐसे ही सारे प्रश्न आप बनाएंगे। बनाते समय बस ये याद रखिए, पुराना चिट्ठे में जो संपत्ति है उसको इधर लिखना है और इधर के जो दायित्व हैं उसको आपको यहाँ लिखना है। vasuli khata में जो रोकड़ प्राप्त हुआ उसको यहाँ पर लिखना होता है, यहाँ पर वसूली व्यय को लिखना है। बस दोनों को जोड़ेंगे घटाएंगे आपका आंसर आ जाएगा। पूंजी खाता में जो इनकी पूंजी है, जो इनको लाभ हुआ है, जो संचय मिलना है उसको लिखेंगे और जो भी लॉसेस हुआ है, हानि वो आप इधर लिख देंगे, आहरण वगैरह को लिख देंगे। बस हो गया खेल खत्म, पैसा हजम। तो नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए, वहाँ पर आपको और डिटेल से बताया जाएगा और भी क्वेश्चन हम अटेम्प्ट करेंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बाय, thanks for watching.